नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ग्यारह लाख दीप जलाकर मना देव दीपावली, पीएम मोदी भी मौजूद। देव दीपावली के खास अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी पहुंचे। बता दें, पीएम मोदी देव दीपावली उत्सव का पहला दिया प्रज्वलित किया। वाराणसी के घाटों पर मनाई जाने वाली देव दीपावली की इस बार खास तैयारी की गई। इस खास अवसर पर काशी में गंगा नदी के दोनों किनारों पर ग्यारह लाख दीप जलाकर ये पर्व मनाया जा रहा है। बता दें कि हिंदू कैलेंडर के कार्तिक महीने के पूर्णिमा को देव दीपावली मनाई जाती है। कोरोना से लड़ाई में राज्यवासियों का सहयोग सराहनीय, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को दो धार्मिक कार्यक्रमों में शिरकत की। सुबह वे श्री गुरु नानक देव जी के पाँच सौ इक्यानवेवीं जयंती पर आयोजित प्रकाश पर्व में सम्मिलित होने के लिए रांची के गुरु नानक स्कूल परिसर स्थित गुरु घर पहुंचे। उसके बाद वे बोकारो के कल्पनिया स्थित लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगाढ़ में पूजा अर्चना करने पहुंचे। बता दें, दोनों ही कार्यक्रमों में मुख्यमंत्री ने राज्य की तरक्की और खुशहाली की कामना की। साथ ही कोरोना संक्रमण के खिलाफ जारी लड़ाई में साथ देने के लिए राज्यवासियों की सराहना की और धन्यवाद दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारे सिख समुदाय के लोगों ने इस संक्रमण काल में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। रांची रेलवे स्टेशन से छह नाबालिग बच्चियां तस्करों के चंगुल से बची। राजधानी ट्रेन से दिल्ली जाने के लिए रांची रेलवे स्टेशन पर इंतजार कर रही छह नाबालिग बच्चियों को आरपीएफ की टीम ने तस्करों के चंगुल से बचाया है। आरपीएफ के नन्हे फरिश्ते की टीम ने इन बच्चियों को तस्करों से मुक्त कराकर पूछताछ के बाद रांची के चाइल्ड लाइन को सौंप दिया गया। इन बच्चियों में खूंटी जिले की चार और गुमला व सिमडेगा जिले की एक एक बच्ची सम्मिलित हैं। हज यात्रियों को छह हजार तक देनी होगी वीजा फीस। महामारी कोरोना की वजह से 2020 में हज यात्रा निरस्त कर दी गई थी, लेकिन हज 2021 के लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। भारत और सऊदी अरब सरकार ने कोरोना को लेकर हज के लिए नई गाइडलाइन तैयारी की है, जिसके तहत हज यात्रा महंगी तो हुई है, साथ ही साथ कई नई दरें भी जोड़ दी गई है। गाइडलाइन के मुताबिक पहली बार हज यात्रियों से वीजा फीस भी ली जाएगी। यह वीजा फीस प्रत्येक हज यात्रियों को 300 सऊदी रियाल देना होगा। इस हिसाब से प्रत्येक हज यात्री से लगभग छह हजार रुपये तक अधिक लिए जाएंगे। सरना धर्म कोड लागू करने में मदद करे भाजपा के सांसद इरफान। कांग्रेस के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष सह विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने सरना धर्म कोड लागू करने के लिए झारखंड में भाजपा के 12 सांसदों को पत्र लिखकर मदद करने की अपील की है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने विशेष सत्र बुलाकर आदिवासियों के हित के लिए सरना धर्म कोड के प्रस्ताव को झारखंड विधानसभा से पारित किया। आदिवासियों की धर्म, संस्कृति, जल, जंगल, जमीन की लड़ाई तो वह विधायक बनने से पहले लड़ते रहे। आदिवासियों के हित के लिए उन्हें किसी भी हद तक जाना हो तो वह मंजूर है। भाजपा की सरकार यह नहीं चाहती कि सरना धर्म कोड लागू हो।
सीबीएसई बारहवीं की प्रैक्टिकल परीक्षा एक जनवरी से होगी। सीबीएसई के बारहवीं की प्रैक्टिकल परीक्षा एक जनवरी से लेकर आठ फरवरी के बीच होगी। इस संबंध में हाल ही में बोर्ड के सचिव अनुराग त्रिपाठी ने दिल्ली में घोषणा की थी। हालाँकि कोरोना को लेकर इस तिथि में संशोधित संभावित है। बता दें, कोरोना संक्रमण से बचने के लिए परीक्षा के दौरान इस बार काफ़ी बदलाव किए जा रहे हैं। बोर्ड द्वारा इस संबंध में एसओपी तैयार किया जा रहा है। रांची ज़िले में तेईस केंद्रों पर धान की खरीदारी आज से। रांची ज़िले में धान अधिप्राप्ति की प्रक्रिया एक दिसंबर से शुरू हो जाएगी। रांची ज़िले के सभी प्रखंडों में लैप्स के माध्यम से धान प्राप्त किए जाने के लिए कुल तेईस केंद्र बनाए गए हैं। वहीं छह राइस मिल को धान प्राप्त करने के लिए अधिकृत किया गया है। बता दें, सभी राइस मिलों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं और मजिस्ट्रेट की प्रतिनियुक्ति भी की गई है। इस वर्ष किसानों का धान दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल लिया जाएगा। दिव्यांग युवाओं को बिना ब्याज ऋण देगी सरकार। राज्य में दिव्यांग युवाओं को उच्च शिक्षा तथा स्वरोजगार के लिए ऋण की सुविधा मिलेगी। सबसे बड़ी बात यह है कि इस ऋण पर लाभुकों को ब्याज नहीं देना होगा। इसके लिए दिव्यांगजन राजकोष का गठन होगा। इससे संबंधित प्रस्ताव स्वीकृति के लिए कैबिनेट को भेजा जा रहा है। शुरुआत में इस कोष के लिए राज्य सरकार दो करोड़ रुपए उपलब्ध कराएगी। बाद में औद्योगिक इकाइयों से सहयोग लेकर कोष में वृद्धि की जाएगी। जरूरत पड़ने पर राज्य सरकार अगले वित्तीय वर्षों में भी इस कोष में राशि जमा करेगी। रांची से अहमदाबाद के लिए 20 दिसंबर से शुरू हो रही विमान सेवा। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से स्पाइस जेट एयरलाइंस अपनी विमान सेवा की शुरुआत करने जा रही है। बता दें, स्पाइस जेट एयरलाइंस के विमान रांची एयरपोर्ट से अहमदाबाद, दिल्ली और मुंबई के लिए उड़ान भरेंगे। बता दें, स्पाइस जेट की फ्लाइट सेवा 20 दिसंबर से शुरू हो जाएगी। अभी रांची से दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, हैदराबाद और मद्रास के लिए उड़ान सेवा है। अग्निशमन में ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस के तहत संविदा के आधार पर कार्यरत कंप्यूटर ऑपरेटरों का मानदेय भुगतान की मांग। अग्निशमन सेवा मुख्यालय सहित झारखंड के सभी अग्निशमनालयों में डाटा एंट्री ऑपरेटरों, कंप्यूटर ऑपरेटरों की नियुक्ति ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस के तहत मुख्य सचिव झारखंड सरकार के आदेश के आलोक के जैप आईटी के माध्यम से सितंबर 2017 में की गई थी। बता दें कि अगस्त 2018 में कार्य अवधि समाप्ति के पश्चात अवधि विस्तार किया गया, जो सितंबर 2018 से अगस्त 2019 तक के लिए विस्तार किया गया, जिसका पारिश्रमिक भुगतान अब तक लंबित है। मानदेय नहीं मिलने के कारण सभी ऑपरेटरों के समक्ष कोरोना काल में भुखमरी की स्थिति उत्पन्न हो गई है। सभी ऑपरेटरों ने बकाया मानदेय भुगतान की मांग की है।
रांची में शराब और जमीन माफियाओं पर नकेल की तैयारी। रांची पुलिस ने शराब कारोबारी व जमीन माफियाओं पर नकेल कसने की तैयारी कर रही है। हाल के दिनों में बढ़ रहे अपराध को देखते हुए फैसला लिया गया कि शराब माफियाओं और दागी जमीन माफियाओं पर नकेल कसा जाएगा। जमीन कारोबारों में आपराधिक इतिहास रखने वाले के साथ साथ शराब के अवैध कारोबार में लगे शराब माफियाओं पर भी विशेष निगाह रखने का एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने थानेदारों को निर्देश दिया है। रेलवे यात्रियों को राहत, बिहार से रांची और टाटा के लिए 30 दिसंबर तक चलेगी ट्रेनें। रेलवे यात्रियों की सुविधा के लिए इस्लामपुर एवं पूर्णिमा कोर्ट से रांची तथा दानापुर तथा छपरा से टाटा के लिए चलाई जा रही पूजा स्पेशल का परिचालन अब 30 दिसंबर 2020 तक किया जाएगा। पूर्व मध्य रेलवे के सीपीआरओ राजेश कुमार ने बताया कि ट्रेन में यात्रियों को कोविड के नियम का पालन करना होगा। साथ ही ट्रेन में सभी कोच आरक्षित श्रेणी के होंगे। कोडरमा से मवेशी लदा दो ट्रक को पुलिस ने किया जब्त। तिलैया पुलिस ने रात्रि गश्ती के दौरान गुप्त सूचना पर पार्वती क्लिनिक के निकट से मवेशी लदे दो बारह चक्का ट्रक जब्त किया है। जब्त ट्रक में चौंतीस गाय एवं बारह गाय के बच्चे लदे पाए गए। मामले को लेकर गश्ती में शामिल पुलिस अवर निरीक्षक नवीन होरो के द्वारा तिलैया थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। बेटी की शादी का पहला आमंत्रण कार्ड देवी मां को अर्पित कर वापस लौट रही महिला की ट्रक से मौत। अपनी बेटी की शादी का पहला निमंत्रण कार्ड देवी मां को अर्पित कर वापस लौट रही बबीता देवी की मौत एक ट्रक की चपेट में आने से हो गई। बता दें, घटना सोमवार की सुबह घाघरा प्रखंड मुख्यालय स्थित ग्रामीण बैंक के सामने हुई है। देवघर से सत्रह साइबर अपराधी गिरफ्तार। देवघर साइबर पुलिस ने बड़ी सफलता हासिल करते हुए सत्रह साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार साइबर अपराधियों के पास से बयासी हजार नकदी के अलावे बाईस मोबाइल, तीस सिम कार्ड, एक बाइक और एटीएम बरामद हुआ। उक्त गिरफ्तारी जिले के सारठ, सरवा एवं देवीपुर थाना अंतर्गत विभिन्न गांवों से की गई है। भूया संघर्ष समिति ने जताया मुख्यमंत्री का आभार। अखिल भारतीय भूया संघर्ष समिति के सदस्यों ने भूया जाति की उपजातियों को अनुसूचित जाति में सम्मिलित किए जाने की अनुशंसा करने पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रति आभार प्रकट किया है। साथ ही केंद्र सरकार से स्वीकृति के लिए अविलंब केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय को भेजे जाने का आग्रह किया है। कार्तिक पूर्णिमा को बैद्यनाथ मंदिर में जुटी भक्तों की भीड़। कार्तिक पूर्णिमा के शुभ अवसर पर बाबा नगरी देवघर में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ी। तड़के सुबह से ही बाबा के भक्तों की भीड़ लगने लगी थी। विधि व्यवस्था को दुरुस्त करने में देवघर पुलिस भी अपनी ड्यूटी पर तैनात दिखे। बता दें, पूर्णिमा के अवसर पर लोगों ने शिव गंगा में स्नान के लिए भी जुटने लगे थे और भक्तों ने शिव गंगा में स्नान कर बाबा का दर्शन पूजन के लिए कतार में लगते दिखे।
संतालों की अटूट आस्था और विश्वास का प्रतीक है पवित्र धार्मिक धरोहर हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को कार्तिक पूर्णिमा के मौके पर बोकारो जिला स्थित ललपनिया के लुगुबुरु घांटाबाड़ी धोरोम गाढ़ में आयोजित विशेष अनुष्ठान में सम्मिलित हुए। उन्होंने लुगु बाबा की पूरे विधि विधान और पारंपरिक तरीके से पूजा अर्चना की। मुख्यमंत्री ने कहा, आज का दिन कई धर्मों के लिए बेहद खास है। गुरु पूर्णिमा और गुरु नानक जयंती के साथ संथालों के इस पवित्र स्थान में विशेष पूजा अनुष्ठान का आयोजन किया गया है। यह हमें धार्मिक सहिष्णुता का संदेश देता है। टॉक टू डीसी के माध्यम से देवघर डीसी ने सुनी लोगों की समस्याएँ। कोरोना काल में जिलावासियों के सुझावों और समस्याओं के निराकरण के उद्देश्य से उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री की अध्यक्षता में सोमवार को समाहरणालय सभागार से टॉक टू डीसी ऑनलाइन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान जिले के सभी दसों प्रखंड के प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं सीएससी केंद्रों के माध्यम से जिले के 80 पंचायत के लोगों ने उपायुक्त से ऑनलाइन मुलाकात कर अपनी समस्याओं से अवगत कराया। गिरिडीह के पीराटांड में माओवादियों के पोस्टर से लोगों में दहशत। गिरिडीह जिले के नक्सल प्रभावित पीराटांड इलाके में भाकपा माओवादी ने पोस्टर और बैनर लगाकर एक बार फिर अपनी मौजूदगी का एहसास कराया है। नक्सलियों ने पोस्टर लगाने की हिमाकत उस वक्त की जब दो दिन पूर्व ही आईजी अभियान ने अधिकारियों के साथ इलाके में उच्च स्तरीय बैठक कर नक्सलियों के खिलाफ अभियान की समीक्षा की थी। शैक्षणिक सत्र 2020-21 में पहली से आठवीं कक्षा में कटौती की गई सिलेबस ही होगा लागू। कोरोना महामारी को लेकर स्कूल बंद है, ऐसे में बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है। जिन बच्चों के पास स्मार्टफोन नहीं है वे तो पढ़ाई से दूर तो हैं ही, पर ऑनलाइन कंटेंट से भी महरूम हैं। इसको देखते हुए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने प्राथमिक और उच्च प्राथमिक कक्षाओं के लिए संक्षिप्त पाठ्यक्रम जारी किया है। बता दें, शैक्षणिक सत्र 2020-21 में पहली से आठवीं कक्षा में कटौती की गई सिलेबस ही लागू होगा। मैट्रिक इंटर की परीक्षा के लिए मॉडल प्रश्न पत्र चार कंपोनेंट में तैयार होंगे। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा के लिए मॉडल प्रश्न पत्र चार कंपोनेंट में बांटे जाएँगे। बता दें, भाषा, विज्ञान, वाणिज्य और कला के विषयों का अलग अलग कंपोनेंट होंगे और हर कंपोनेंट में एकरूपता होगी। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने सीबीएसई, राजस्थान और उड़ीसा बोर्ड का अध्ययन कर रिपोर्ट झारखंड एकेडमिक काउंसिल को सौंप दी है। इसी आधार पर मैट्रिक और इंटरमीडिएट का मॉडल प्रश्न पत्र तैयार कर प्रस्ताव स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग को सौंपने को कहा गया है।
डीएसपी स्तर के अधिकारियों का होना है प्रमोशन, पर एसीआर रिपोर्ट नहीं आई। राज्य पुलिस में डीएसपी स्तर के अधिकारियों का प्रमोशन होना है। प्रमोशन को लेकर मंगलवार को बोर्ड की बैठक क्रमिक सचिव के यहाँ होनी है, लेकिन जिन अधिकारियों का प्रमोशन होना है उनकी एसीआर रिपोर्ट अब तक पुलिस मुख्यालय को नहीं भेजी गई है। मंगलवार को बैठक से पहले तक रिपोर्ट नहीं मिली तो प्रोन्नति लंबित रह सकती है। झारखंड में एक सौ सड़सठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से उनसठ, बोकारो आठ, देवघर पाँच, धनबाद नौ, दुमका दो, पूर्वी सिंहभूम बाईस, गढ़वा एक, गिरिडीह एक, हजारीबाग दो, जामताड़ा एक, लातेहार दस, लोहरदगा दो, पाकुड़ एक, पलामू चार, रामगढ़ एक, साहिबगंज चार, सरायकेला बारह, सिमडेगा छः, पश्चिमी सिंहभूम सत्रह मिले हैं। बता दें राज्य में कुल दो हज़ार सोलह एक्टिव केस हैं। राज्य में एक्टिव केस रांची सात सौ चौंतीस, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ छः, बोकारो एक सौ चौदह, धनबाद बानवे, गुमला पचासी, सरायकेला पचहत्तर, हजारीबाग पैंसठ, रामगढ़ छप्पन, लातेहार सैंतालीस, साहिबगंज चौवालीस, जामताड़ा तैंतालीस, गढ़वा बयालीस, लोहरदगा बयालीस, पलामू चालीस, दुमका सैंतीस, देवघर छत्तीस, खूंटी पैंतीस, पश्चिमी सिंहभूम तैंतीस, चतरा अट्ठाईस, कोडरमा उन्नीस, सिमडेगा बीस, गिरिडीह ग्यारह, गोड्डा नौ, पाकुड़ तीन एक्टिव केस हैं। धन्यवाद। चैनल पर यदि आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.